Hello students, I'm taking question number seven from C B S E sample papers and this question is on inverse trigonometry. और बहुत सारे लोगों को इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री खासतौर पे जब कंडीशंस गिवन होती हैं तो उनको थोड़ी घबराहट हो जाती है। आइए हम इन चीज़ों को समझते हैं इस क्वेश्चन के थ्रू। हालांकि एक टू मार्कर है और आंसर हमें लाना है पाई बाय थ्री, तो जब आंसर दिया होता है तो चीज़ें एज कंपेयर थोड़ी आसान लगती हैं। और कंडीशन दी हुई है one by two to one close interval. और याद रखो आपका जो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री है वो प्रिंसिपल ब्रांच वैल्यूज पर है, और कॉस इनवर्स x में जब मैं x की वैल्यू पुट करता हूँ माइनस वन टू वन, तो मुझे जो आउटपुट दिखती है वो जीरो से लेके वन एटी तक दिखती है। तो हमें पाई बाय थ्री प्रूव करना है। क्वेश्चन को ध्यान से देखो, आप थ्री कॉमन ले लोगे। आइए इसको आप मिलके सॉल्व करते हैं। It's better कि आप क्वेश्चन को y ले लो, y is equal to cos inverse of x plus cos inverse of x by two and three common ले लो तो ऐसा दिखने लग जाएगा क्वेश्चन। अगर थ्री कॉमन ले लोगे तो ऐसा दिखने लग जाएगा, थोड़ी क्लैरिटी आ जाएगी। और जबकि क्या दिया हुआ है that this is valid from I am sorry this is valid from one by two to one. ध्यान रखो जब भी आप कॉस इनवर्स की बात करते हो, कॉस इनवर्स जीरो से लेके पाई में एक डिक्रीजिंग फंक्शन है, क्योंकि कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है और कॉस पाई माइनस वन होता है। तो याद रख लेना, बड़ी वैल्यू छोटे एंगल से आती है और छोटी वैल्यू बड़े एंगल से आती है। अब आप ध्यान से फोकस करो, इस x में आप क्या पुट करने वाले हो, कॉस थीटा, तभी तो फॉर्मूला बन जाएगा। देखिए, so we put x is equal to cos theta. अब क्योंकि कंडीशन गिवन है तो ध्यान से देखना, what is given to us, ये ये समझने की कोशिश करना। तो जो थीटा आएगा वो एंगल यहां छोटा होगा जीरो डिग्री, और जो वन बाय टू आएगा वो सिक्सटी डिग्री होगा। ध्यान से देखिए, cos sixty is one by two, क्योंकि ये डिक्रीजिंग फंक्शन है, पहली बात तो ये समझो। और क्योंकि आंसर पाई बाय थ्री लाना है हमारे को, इसलिए अब हम पुट करते हैं, जल्दी जल्दी से पुट करते हैं। So cos inverse of cos theta दोनों में पुट करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ x है तो यहाँ भी x है। Now what is cos inverse of cos theta? Because it is lying between zero to pi by three, so it is well inside इसकी ब्रांच में। तो what is cos inverse of cos theta? It is from zero to pi by three, which is the branch, which is the subset of the principal branch, क्योंकि principal branch अभी मैंने बताया कि भाई zero to pi तक होती है, तो हम यहाँ इसको थीटा लिख सकते हैं। लेकिन इसका क्या करें, यहाँ ध्यान से देखिए, इसको क्या लिख सकते हैं, वन बाय टू, इस ये रूट थ्री बाय टू है। अब इस वन बाय टू को मैं लिख सकता हूं cos of pi by three. और इधर देखो what is one minus cos square theta, that is root of sine square theta. और ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, फर्स्ट क्वाड्रेंट का पार्ट है, तो यहाँ सारे रूट्स पॉजिटिव होंगे, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ साइन थीटा और sine sixty sine pi by three, जिसकी वैल्यू क्या होती है रूट थ्री बाई टू। तो क्या आपको एक फॉर्मूला दिख रहा है, cos A cos B plus sine A sine B. अब आप मान लो एक स्मार्ट वर्क दिखाते हो और आप कहते हो कि यार मैं यूं लिख देता हूं, मैं ए इसको मानता हूं cos A cos B plus sine A sine B ऐसा मानता हूं, तो मेरे पास आंसर आ जाएगा। लेकिन आपको एग्जामिनर को कन्विंस करना पड़ेगा। अब आपको एग्जामिनर को बताना पड़ेगा क्योंकि थीटा कहां से कहां बिलोंग करता है, तो माइनस थीटा कहां से कहां बिलोंग करेगा। अगर आप हर जगह माइनस मल्टीप्लाई कर दोगे तो इनइक्वेशन बदल जाती है, ऐसा आ जाएगा। और अब आप पाई बाय थ्री ऐड कर दो हर जगह, that is a positive quantity. तो आप एग्जामिनर को कन्विंस कर रहे हो कि हमारे पास जो एंगल आ रहा है वो जीरो से लेकर पाई बाय थ्री तक आ रहा है। और अगर आपको एक्सप्रेशन याद हो तो वो एक्सप्रेशन हमने जो लिखा था वो ये था, and what is cos inverse of cos theta, that is theta, neutralize हो जाना है वो। And you can see that the answer is pi by three and that is the right hand side. Hence we have proved or shown. So एक बार फिर से ब्रांच वैल्यू को समझो, क्योंकि अगर आप मार्किंग स्कीम देखोगे तो उन्होंने वहां पर इंसिस्ट करा है कि आप उस कंडीशन को भी लिखो, बट हमने इसको और ज़्यादा एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है। मैं आपको दिखाता हूँ, उन्होंने कहा है कि ये कंडीशंस भी आपको मेंशन करनी पड़ेंगी। मैं इसे थोड़ा सा फोकस कर रहा हूँ, आप देखो ध्यान से। उन्होंने शुरू में बताया हुआ है that theta is belonging to pi by three और बाद में भी एक्सप्लेन करा हुआ है, जिससे कि हमने और ज़्यादा माइनस से मल्टीप्लाई कर कर आपको समझाने की कोशिश करी है। देखिए, this is the right hand side and this is the marking scheme. Two markers. So बहुत जल्दी जल्दी पेपर करना होगा पूरे कॉन्फिडेंस के साथ। और we hope कि आपको चीज़ें समझ आ रही हैं, आप बहुत सारे वीडियोस को एंजॉय कर रहे हैं, समझ रहे हो। So kindly subscribe this channel and do share all the videos. Thank you very much. God bless you.